हे फ्रेंड्स, वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है फ्रेंड्स आप सभी स्वस्थ होंगे एंड अपना अपना ख्याल रख रहे होंगे। आज के रीडिंग में फ्रेंड्स हम लोग चेक कर रहे हैं आप लोगों के पार्टनर्स की current feelings एंड उनका next move. I mean to say immediate next move की इमीडिएटली आप लोगों के कनेक्शन में क्या होगा, कब तक होगा, ठीक है। मीनवाइल आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। रीडिंग फ्रेंड्स timeless है, जनरल है, कलेक्टिव है। Without much further ado let's get started. Please universe बताएं मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की current feelings क्या है उनके लिए। मेरे व्यूअर्स के पार्टनर्स की current feelings क्या है उनके लिए। थ्री ऑफ सोर्ड्स, बहुत ही हार्ट ब्रोकन है आपके person. King of pentacles, ten of pentacles, amazing. मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ फ्रेंड्स कि आपके पर्सन का दिल टूट चुका है। हो सकता है किसी टाइम उन्होंने आपका दिल तोड़ा हो, लेकिन प्रेजेंट सिचुएशन ऐसी है कि उनका दिल टूट चुका है। और ये दिल किसने तोड़ा है? ये दिल तोड़ा है थर्ड पार्टी सिचुएशन ने, जिसकी वजह से अभी तक आपके पर्सन ने आपको इग्नोर किया, आपको एक्सेप्ट नहीं करा, या फिर वो आपके साथ सेपरेटेड रहे हैं। लेकिन आज उस थर्ड पार्टी सिचुएशन ने या उस थर्ड पर्सन ने उन्हीं का दिल तोड़ दिया, उन्हीं को धोखा दे दिया। वही परेशान हैं, नेगेटिव हैं, टोटली स्ट्रेस्ड में हैं और बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में हैं। इस टाइम आपकी आप, आपके पर्सन की ऐसी energies हैं कि बस आप उन्हें मिल जाओ और वो अपने दिल का सारा हाल आपको बयां कर दें, अपने दिल का दर्द आपको बयां कर दें, फूट फूट के आपको गले लगा कर रोएं। प्रेजेंट energies उनके कुछ ऐसी है, बहुत ज़्यादा रो रहे हैं, तड़प रहे हैं, आइसोलेटेड हैं, किसी काम में उनका मन नहीं लग रहा है। वैसी वाइब्रेशंस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं। अगर मैं नंबर्स की बात करूँ तो three, twelve, twenty one, thirty, one, nineteen, twenty eight, ten, two, eleven, twenty nine and twenty आपके लिए, आपके पर्सन के लिए इंपॉर्टेंट नंबर्स, इंपॉर्टेंट डेट्स हो सकती हैं, या फिर हो सकता है आप में से कुछ लोगों के कनेक्शन के लिए ये डेट्स बहुत इंपॉर्टेंट हो, प्रोमिनेंट हो। अगर मैं जोडियक्स की बात करूं तो Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Pisces and Scorpio and Cancer की भी एनर्जी यहाँ पर बहुत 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 प्रोमिनेंट है। हो सकता है इन जोडियक साइन से आप डील कर रहे हो, आपके पर्सन या फिर आप दोनों। मैं यहाँ पे स्ट्रांगली फील कर पा रही हूँ इस टाइम फ्रेंड्स कि आपके पर्सन के दिल में बहुत दर्द है और ये दर्द वो आपके साथ बयां करना चाहते हैं।
आपको गले लगाकर बहुत रोना चाहते हैं, आपके लिए बहुत तड़प रहे हैं, परेशान हैं और उनकी लाइफ में ना जैसे सब कुछ पहले था, बाहर से देखने में तो अभी भी सब कुछ वैसा ही लगता है कि वैसा ही फाइनेंशियल स्टेटस है, वैसा ही रुतबा है, वैसा ही वो ऊँची नाक लेकर अपनी चल रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन अंदर से वो पर्सन ना totally totally and hundred and ten percent खोखले हो चुके हैं। येस, अंदर से ये पर्सन डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, ख़त्म हो चुके हैं, just like a dead person बन चुके हैं। टेन ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है, hundred and ten percent by heart, दिल और जान से अब आपके पर्सन ना आपके साथ चाह रहे हैं रीयूनियन, आपके साथ चाह रहे हैं वेडिंग एंड अब उनकी डिज़ायर है कि आप उन्हें मिल जाओ, उन्हें समझो, उन्हें एक्सेप्ट करो, उन्हें माफ़ कर दो एंड इस रिश्ते में उनका प्यार भरा प्रपोज़ल दोबारा से एक्सेप्ट करो। करंट वाइब्रेशंस, current feelings उनकी वैसी ही हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे थोड़ा सा एक रिवर्स सिनारियो डिवाइन की तरफ से आ रहा है, मैं आपको बताती हूँ। एंड ये सिनारियो ऐसा है कि आपके पर्सन ने हाल फिलहाल में अपनी फैमिली से और हो सकता है अपने फादर से आप दोनों की वेडिंग की बात की हो एंड उनकी फैमिली में किसी ने और हो सकता है उनके फादर ने ही आप दोनों के रिश्ते को परमिशन देने से मना कर दिया है, जिसकी वजह से उनका दिल बहुत ज़्यादा दुखी है, टूटा हुआ है, वो आपसे खुल के बात नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन अंदर बहुत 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 ज़्यादा रो रहे हैं, तड़प रहे हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं, टेंस्ड हैं और चाहते हैं बाय हार्ट कि उनकी फैमिली माने, आपकी फैमिली माने एंड आप दोनों की वेडिंग आप दोनों की फैमिलीज़ की प्रेजेंस में हो, उनकी ब्लेसिंग्स के साथ हो एंड पूरी फैमिली गेट टुगेदर करे, पार्टी हो, धूम हो एंड आप दोनों एक हो जाओ। ऐसे उनके ड्रीम हैं और इनके लिए उन्होंने कोशिश भी की है, लेकिन किसी ने हाल फिलहाल में आप दोनों के कनेक्शन के लिए मना कर दिया है, जिसकी वजह से वो फूट फूट के रो रहे हैं। हो सकता है उन्होंने आपको बताया हो, हो सकता है नहीं बताया हो, लेकिन हाँ वो बात करनी आपसे कम कर दी होगी उन्होंने या फिर बिल्कुल बंद कर दी होगी। ऐसी वाइब्रेशंस यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग आ रही है। क्यों? क्योंकि आपके पर्सन दिल से बहुत दुखी हैं, बहुत परेशान हैं, रो रहे हैं, तड़प रहे हैं और इस टाइम उनका दिल बहुत ज़ोरों से टूटा है। अगर मैं कुछ और कार्ड्स देखूं तो यहाँ पर है स्ट्रेंथ का कार्ड, यहाँ पर है क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड। सिनारियो कुछ भी हो, अभी आपके पर्सन को 110% पता है कि आपको उनका आज भी इंतज़ार है। चाहे आप रीयूनियन का वेट कर रहे हो, चाहे आप वेडिंग का वेट कर रहे हो, चाहे आप उनकी साइड से किसी कमिटमेंट या कन्फेशन का वेट कर रहे हो, जो भी है, जिस भी चीज़ का वेट कर रहे हो, आपके पर्सन को पता है कि आप दोनों का रिश्ता ना बहुत गहरा है, जन्मों जन्मों का है, आप दोनों का बॉन्ड बहुत गहरा है और आपको आज भी उनका और सिर्फ उनका इंतज़ार है। कहीं ना कहीं आपके पर्सन यहाँ पर चाहते हैं आपकी तरफ एक सॉलिड एक्शन लेना, सारे पेंटिकल्स के कार्ड हैं, आपकी तरफ लाइफ लॉन्ग कनेक्शन रखना, आपके लाइफ पार्टनर बन जाना, लेकिन थ्री ऑफ सोर्ड्स की भी एनर्जी है। कोई तो है आप दोनों के बीच में जो नहीं चाहता कि आप दोनों हमेशा हमेशा के लिए एक हों, जिसकी वजह से या तो आप दोनों के बीच में बहुत दूरियां बन चुकी हैं ऑलरेडी, या फिर कुछ दिनों से कुछ महीनों से बननी शुरू हो गई हैं। If yes तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ एंड अपने पर्सन के नाम का at least first letter comment box में ज़रूर लिखो। एंड मैं प्रे करूँगी कि बहुत जल्दी आप लोगों की लाइफ में से सारी प्रॉब्लम्स दूर हो जाएं एंड आगे जो भी हो बहुत अच्छा हो। एंड आपके पर्सन, ये थर्ड पार्टी पर्सन, ये जो भी टॉक्सिक पर्सन है, उनकी फैमिली का कोई मेंबर, उनकी वाइफ, उनके हस्बैंड, उनका, उनके फादर, उनका, उनकी मदर, जो भी है, उनके उससे बाहर निकलकर आपको एक्सेप्ट कर पाएँ। तो फ्रेंड्स ये है उनकी current feelings, current energies for you. Bottom में देखिए नाइन ऑफ वैंड्स की एनर्जी है और यहाँ पर एक और कार्ड आया है hierophant, ten of pentacles, four of swords, hundred and ten percent, hundred and ten percent यहाँ पर आपके पर्सन सो नहीं पा रहे हैं, पूरी पूरी रात जाग रहे हैं और हो सकता है कुछ दिनों से रात को नींद तो आपको भी नहीं आती। क्यों? क्योंकि आप उनकी energies को कैच कर रहे हैं, उनके टूटे हुए दिल की आह आप तक पहुंच रही है, चाहे वो आपको कहें चाहे वो आपको ना कहें। वैसी वाइब्रेशंस यहाँ पर हैं। आप बाय हार्ट फील कर पा रहे हैं कि वो पेन में है, आपके हार्ट में पेन हो रहा है, आपका हार्ट ज़ोरों से धड़क रहा है, आप रात को एकदम से उठ जाते हैं आधी रात को एंड then आपको नींद नहीं आती। वैसी वाइब्रेशंस यहाँ पर हैं। आपके पर्सन बहुत ज़्यादा इनसिक्योर हो रहे हैं आपके कनेक्शन को लेकर, इस रिश्ते को लेकर। उन्हें लग रहा है कि यार अब शायद और दूरियां झेलने की ताकत उनमें बची नहीं है। उनका दिल दुखी है, टूटा हुआ है और काफ़ी इस टाइम आपके पर्सन परेशान हैं। लियो की एनर्जी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग है, हो सकता है आपसे कनेक्ट हो रही हो या आपके पर्सन से। आप में से कुछ लोगों को ट्रिपल थ्री या ट्रिपल फाइव एंजल नंबर्स बहुत ज़्यादा दिख रहे होंगे एंड वहीं कुछ लोगों को ten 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 angel number दिख रहे होंगे, ठीक है, वन वन भी दिख रहे होंगे, वैसी पॉसिबिलिटीज़ भी हैं। अब हम चेक कर रहे हैं फ्रेंड्स कि आपके पर्सन का नेक्स्ट मूव क्या होगा, कब तक होगा। ओम नमः शिवाय। नेक्स्ट मूव एकदम से आपके पर्सन का नहीं होगा। इमीडिएट नेक्स्ट फ्यूचर इस कनेक्शन का कोई नहीं है, सिवाय इसके कि जिस स्ट्रेस में वो हैं ये स्ट्रेस उनका और ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखाई देता है। At least nine to ten days तक या नाइन टू टेन आवर्स तक आपके पर्सन ना इसी मोड में रहेंगे जिसमें उनको स्ट्रेस, एंग्जाइटी बहुत ज़्यादा घेरेंगे और आपके पर्सन ना बस सर पकड़ कर बैठ जाएंगे। लेकिन फिर कब तक आप लोग ऐसे दुखी रहेंगे? क्योंकि प्रेयर्स कर रहे हैं, हीलिंग कर रहे हैं, मैनिफेस्टेशंस कर रहे हैं, मेडिटेशंस कर रहे हैं, तो 110% लवर्स की भी एनर्जी है। आप में से बहुत सारे लोग सोलमेट से डील कर रहे हैं, ट्विन फ्लेम से डील कर रहे हैं। डिवाइन कह रही है कि फाइनली आपको एक होना है और आप लोग होकर ही रहेंगे। ये नाइन टू टेन डेज़ या नाइन टू टेन आवर्स का जो टाइम है बहुत जल्दी निकल जाएगा। आफ्टर डेट आपके पर्सन प्यार भरा हाथ आपकी तरफ बढ़ाएंगे एंड आपके कनेक्शन में अगेन बैलेंस आएगा, अच्छी कंपैटिबिलिटी आएगी एंड बहुत ही लवी डवी एनर्जी के साथ आपका कनेक्शन आगे ग्रो करता हुआ दिखाई देगा। अब हम चेक कर रहे हैं फ्रेंड्स कि आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है, आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस है। ओम नमः शिवाय। आप लोगों के लिए गाइडेंस है कि अपने कनेक्शन के लिए, अपने कनेक्शन के लिए थोड़ी सी डोनेशंस करो, चैरिटी करो, ठीक है। टेंशन कम लो, एंजाइटी कम पालो, थोड़ी सी चैरिटी करो, डोनेशंस करो एंड डिवाइन से प्रेयर करो जो भी आप चाहते हो, तो डेफिनेटली वो प्रेयर्स आपकी कम ट्रू होंगी और बहुत जल्दी आपके लाइफ में सब कुछ ठीक होगा। और जो भी आपके ड्रीम्स हैं ना, उनको पूरा करने के लिए आपको एक प्रैक्टिकल प्लान बनाकर उसको फॉलो करना होगा, ठीक है। लेकिन अभी ये जो टेंशन एंजाइटी का माहौल है, ये 9 से 10 दिनों में या 9 से 10 घंटों में निकल जाएगा। बस आपको पॉजिटिव रहकर प्रेयर्स करनी है, मैनिफेस्टेशंस करनी है और थोड़ी सी चैरिटी करनी है। जब किसी के फेस पे आपकी वजह से स्माइल आएगी ना, तो आपकी लाइफ में भी स्माइल आएगी, ठीक है। एंड आपके लिए मैसेज है डिवाइन का, डोंट टेक एनीथिंग पर्सनली। आपको किसी भी चीज़ को बहुत ज़्यादा पर्सनली नहीं लेना। See other people as they are. तो आपको और लोगों को क्लियर विज़न से देखना है जैसे वो है वैसे ही देखना है और वैसे ही एक्सेप्ट करना है, ठीक है। हर एक पर्सन को बदलना आपके बस में नहीं है और ना ही किसी पर्सन को बदला जा सकता है। आप जो वर्क कर सकते हो सिर्फ खुद की लाइफ पे कर सकते हो, खुद की ज़िंदगी के लिए कर सकते हो। किसी और को बदलना, चेंज करना आपके बस की बात नहीं है और ना ही किसी को जज करो और ना ही किसी की लाइफ में ज़्यादा इंटरफेयर करो। जैसे लोग हैं वैसे आप एक्सेप्ट करो और वैसे ही उनको रहने दो। ज़्यादा उनको चेंज करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। और किसी की भी चीज़ को, किसी के भी बिहेवियर को, किसी के भी नेचर को आप लोग पर्सनली बिल्कुल ना लें, ठीक है। Thank you so much for watching friends. Have a good day. May God bless you and take care.